हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel current affairs academy में। आज की वीडियो में हम लोग GS 2 के सेक्शन polity जो होता है उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे कि कैसे इसको बुक को ख़त्म किया जाए, कैसे इसको पढ़ा जाए। ठीक है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में या फिर ये बोले जिस क्रम में इस बुक को बनाया गया है, अगर आप इस क्रम में पढ़ेंगे तो डेफिनेटली मान के चलिए कि आप इसको पढ़ने में पूरा अपना इंटरेस्ट खो देंगे। ठीक है, अगर ये चैप्टर वाइज आप पढ़ेंगे तो आपका कभी भी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग सही से नहीं होगा, हमेशा आप लिंक करते रह जाएंगे, पहले ये आया तो वो आया, क्यों आया, तो ठीक है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए हम क्या करेंगे, एक सबसे अच्छा तरीका है कैसे इसको कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ा जाएगा उसके बारे में अभी मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं कि आपको इसमें क्या-क्या पढ़ना होता है। ठीक है, देखिए इसमें टोटल 11 भाग दिए गए हैं, 11 भाग में पूरे polity को डिवाइड किया गया है। हर चैप्टर, हर भाग में आपके कुछ चैप्टर्स हैं। ठीक है, पहले वाले में 11 हैं। ठीक है, ऐसे करते करते जाएंगे तो टोटल आपको 80 चैप्टर मिलेंगे। ये सिक्स्थ एडिशन की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है, सिक्स्थ एडिशन में इतने सारे चैप्टर्स हैं। ठीक है, इन चैप्टर्स को देख के आपको घबराना नहीं है कि बहुत ज़्यादा है, इसको कैसे कवर करेंगे। बहुत सारे इसमें ऐसे चैप्टर हैं जिनके नोट्स अगर आप बनाएंगे तो एक पेज में भी नहीं आएगा, एक पेज से कम में भी आएगा, या फिर वो ज़रूरी भी नहीं है पढ़ना उतना। ठीक है, तो अभी चलते हैं कि देखते हैं हमको कैसे पढ़ना है। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ और मैं बता देता हूँ कि ये जो भी मैं यहाँ पे डिस्कस करने जा रहा हूँ ये सिर्फ मेरे द्वारा सुझाए हुए पॉइंट्स नहीं है, ये टॉपर्स के द्वारा भी सुझाए हुए पॉइंट्स हैं और आप इनको कहीं भी सर्च करके देख सकते हैं कि अगर आप इस ऑर्डर में पढ़ेंगे तो आपको समझने में थोड़ा भी दिक्कत नहीं होगा। ठीक है, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। आज आपकी polity से संबंधित जितने भी सारे डाउट्स हैं वो सब के सब क्लियर हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले आप एक छोटा सा काम कर दीजिए, बस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और एक लाइक कर दीजिए। बाकी और कुछ नहीं चाहिए। आप चाहे तो नीचे कमेंट करके कुछ भी इस वीडियो के रिगार्डिंग पूछ सकते हैं, या फिर और आपकी कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के वहाँ पर कुछ भी पूछ सकते हैं अपनी तैयारी से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं। ठीक है, देखिए पूरे polity को मैंने 4 या 5 पार्ट में डिवाइड किया है, अभी आपको नीचे दिख जाएगा। लेकिन किस क्रम में हमको पढ़ना चाहिए ये आपको मैं आज सारे डाउट क्लियर कर देता हूँ। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि हु, हु मतलब कौन, हु रन द सिस्टम, हमारा जो भी सरकार चल रहा है, हमारी गवर्नमेंट जो भी है, इसको कौन कौन रन करता है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग ये पढ़ेंगे। ठीक है, तो कौन रन करता है इसमें हम ये सारे चैप्टर्स पढ़ेंगे और इसी क्रम में पढ़ना है, ऐसा नहीं कि पहले 20 को उठा लिया या फिर 30 को उठा लिया। ठीक है, अगर आप इस क्रम में पढ़ेंगे तो मैं डेफिनेटली कहता हूं कि आपको पूरा मजा आने वाला है polity को पढ़ने में। ठीक है, सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, चैप्टर सेवन, सेवनटीन में जाएंगे, 17 में। ठीक है, वहां पे जाके आप लोग सबसे पहले ये राष्ट्रपति वाला सेक्शन खत्म करेंगे। ठीक है, उसके बाद से पढ़ेंगे उपराष्ट्रपति जो कि 18 में आता है, फिर चैप्टर 30 में जाना है और राज्यपाल के बारे में पढ़ना है। ठीक है, देखिए 19 में नहीं जाना है, 19 में जाने का भी कोई उतना जरूरी नहीं है, इसी ऑर्डर में पढ़ते हुए आपको जाना है। 17 पढ़ना है, 18 पढ़ना है, 30 पढ़ना है, ऐसे पढ़ते पढ़ते जब आप 32 तक जाएंगे तो आपके टोटल कितने आठ चैप्टर आपके खत्म हो जाएंगे, ठीक है। आठ चैप्टर में आप क्या सीखेंगे कि वो रन्स द सिस्टम, हमारा जो भी चल रहा है सरकार वो कौन रन करता है, ठीक है। ये जब हम एक बार जान लेंगे, अब हम आएंगे दूसरे पार्ट में। ये तो जान लिया कौन कौन रन करता है। अब इसके बाद से हम आएंगे कि पार्लियामेंट्री सिस्टम कौन रन करता है, ये तो जान गए हम। अब हम इसमें सीखेंगे कि कौन कैसे रन करता है। कौन तो जान लिया, कैसे रन करता है हमारा पूरा का पूरा सरकार या फिर जो भी चीज़ें हैं, तो उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो उसके लिए हम लोग पहले पढ़ेंगे चैप्टर ट्वेल्व, ठीक है। ट्वेल्व पढ़ने के बाद थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, ये चाहे तो आप बाद के लिए छोड़ सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास टाइम कम है तो इसको बाद में के लिए छोड़ सकते हैं। कि छोड़ने का मतलब ये नहीं कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इनका अभी उतना इम्पोर्टेंस ये नहीं है कि आने वाले चैप्टर में इनका जरूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले आप बारह कवर करेंगे, उसके बाद आप चाहें तो तेरह कवर कर सकते हैं, चौदह, पंद्रह, ये तीनों कवर कर लीजिए अगर आपके पास फुल समय है और एकदम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर से चलना चाहते हैं तो। बारह के बाद आप बाईस पे आ सकते हैं, ठीक है। बाईस पे आइए और वहाँ पे पार्लियामेंट्री सिस्टम के बाद पार्लियामेंट पे आइए, ठीक है। पार्लियामेंट के बारे में पढ़ेंगे, फिर इक्कीस पे आएंगे, बाईस के बाद इक्कीस पे आना है, देखिए, ठीक है। एकदम ऐसे ही पढ़ना है आपको, थोड़ा भी इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये सारे मैं pdf भी आपको दे दूंगा कि किस क्रम में आपको पढ़ना है, इस क्रम में पढ़ेंगे तभी आपको अच्छा लगेगा पढ़ने में भी और समझने में भी आसानी होगी, ठीक है। बाईस के बाद इक्कीस पे आएंगे, कैबिनेट कमेटीज पढ़ेंगे, फिर तैंतीस को पढ़ेंगे और इक्यावन को पढ़ेंगे, ठीक है। ऐसे पढ़ते हुए हु और हाउ वाला दोनों खत्म हो गया। इसके बाद से हम आएंगे अब तीसरे पार्ट पे, हमारी जुडिशियरी सिस्टम पे, ठीक है। इस जुडिशियरी सिस्टम में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, देखिए पहले हम लोग पढ़ेंगे सुप्रीम कोर्ट के बारे में, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के बाद चौंतीस पे जाएंगे और हाई कोर्ट को पढ़ेंगे, ठीक है। हाई कोर्ट के बाद हम लोग पैंतीस पे जाएंगे, ट्रिब्यूनल्स को पढ़ेंगे, छत्तीस पे जाएंगे, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स को पढ़ेंगे, बावन पे जाएंगे, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। उसके बाद तिरपन पे जाएंगे और ऐसे करके हम लोग ये तीसरा वाला पार्ट भी खत्म कर देंगे, ठीक है। हर देखिए जितने भी मैंने ये सेक्शन में डिवाइड किया है, इसके नीचे रिवीजन लिख दिया है, तो आपको जरूरी है कि नेक्स्ट पार्ट में जाने से पहले रिवीजन एक बार जरूर कीजिए, ठीक है। रिवीजन जब कर लेते हैं तो आपको उसके नीचे वाला जो सेक्शन है उसको समझने में आसानी होगी, ठीक है। ये खत्म कर लेने के बाद अब हम लोग आएंगे सबसे जरूरी नीचे वाला ये सेक्शन है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में आप पाएंगे कि इतने सारे चैप्टर्स हैं जो आपके रिलेटेड हैं और लिंक होते हैं हमेशा एक दूसरे से, ठीक है। तो इसमें हम लोग मेन मेन में देखिए पहले पढ़ेंगे forty three, forty four, forty two, twenty four और फोर्टी फाइव। ये हम लोग क्या करेंगे, पांचों कवर करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में, ठीक है। इसको कवर करने के बाद हम अब लोग आएंगे अब जो चीज़ बची है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हमारे करंट अफेयर्स को भी लिंक करते हुए चलती है। अब हम लोग आएंगे इस पे 6 7 8 9 10 11, इसके बाद ये सारे चैप्टर्स हम कवर करेंगे, ठीक है। इन सारे चैप्टर्स को जब आप कवर कर लेंगे तब आप पाएंगे कि आपका लगभग 50 या 60% आपका 60% नहीं 70% मान के चलिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और जिस ऑर्डर में पढ़ना ज़रूरी है वो आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको बस इतना ही पढ़ना है, ये मैंने ये बताया कि इसको अगर इस ऑर्डर में आप पढ़ेंगे तो आप कभी भी आपका इंटरेस्ट लूज नहीं होगा और सारी चीज़ें एकदम क्रम से समझ में भी आएंगी कि हमारा गवर्नमेंट, हमारी सरकार कैसे वर्क करती है और किस प्रिंसिपल पे वर्क, वर्क करती है, ठीक है। देखिए जब भी हम बुक को उठाएंगे तो उसमें आप पाएंगे कि बहुत सारे फैक्चुअल डेटा भी लिखे हुए हैं, तो उनको हमको याद नहीं करना है, ठीक है। जैसे कहीं आप पाएंगे कि कोई अमेंडमेंट हुआ है, कोई संशोधन हुआ है, तो उसका एग्जैक्ट डेट भी लिखा हुआ है कि 24 जुलाई, 25 जुलाई 2022 या तो जो भी लिखा है उसमें, तो उसको आपको एग्जैक्ट डेट को याद नहीं करना है, ठीक है। और सारे आपको जितने भी आप पाएंगे जिस चैप्टर में जाएंगे वहाँ पे सारे आर्टिकल नंबर भी लिखे हुए हैं, तो ऑब्वियसली बात है ये भी आपको याद नहीं करना है कि पूरे का पूरा आर्टिकल आपको याद करना है। मोस्टली आपको देखिए ये जो मैं इनको एक ग्रुप में डिवाइड किया हूँ 6 7 8 9 10 11, इनको आपको जरूर याद कर लेना है कि आर्टिकल नंबर क्या है इनका, क्योंकि ये सारे जो भी चैप्टर आप पाएंगे इसमें सिटीजनशिप या फंडामेंटल राइट्स, ये हमेशा चर्चा में रहते हैं। चर्चा में रहते हैं मीन्स करंट अफेयर्स जब आप पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि ज़्यादातर जो भी मुद्दे होते हैं इन्हीं सबसे रिलेटेड होते हैं। इनका कम से कम याद होना चाहिए आर्टिकल नंबर, किस आर्टिकल में ये बात की जा रही है। तो चलिए अब एक बार आपको बुक में लेके चलते हैं और बताते हैं कि कैसे इसको कवर करना है। उससे पहले एक बार और देख लेते हैं कि जब आपको ये सारे चैप्टर आप कवर कर लेंगे, ठीक है, यहाँ से मैंने डिस्कस किया था 17, 18, 30, 16, ठीक है। तो जब ये कवर करेंगे तो आपके पास बुक होगी, तो उसमें आप बुक में टिक करते जाएंगे, जो भी आपका विषय सूची दिया रहता है वहाँ पे जाके टिक कर दीजिए कि हाँ ये वाला चैप्टर मेरा हो गया है।
देखिए जैसे हम यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, तो इसमें देखिए इतने सारे दिए हैं कि कौन-कौन उम्मीदवार था या फिर प्राप्त मत कितने थे उनके, या मुख्य प्रतिद्वंदी कौन था, प्राप्त मत कितने थे। तो ये सारी चीज़ें आपको याद नहीं रखनी है। और बाकी और कुछ चीज़ें दिखाता हूँ, जैसे ये सारे जितने भी फैक्चुअल डाटा हैं ये आपको इतने सारे याद नहीं रखने होते हैं, ठीक है। बस आप कोशिश कीजिए कि उस समय जिस वर्ष आप पेपर दे रहे हैं तो उस समय जो भी चीज़ें चर्चा में रही हैं उनके आर्टिकल नंबर बस याद रखें, बाकी इतने सारे डेट आपको एग्जैक्ट डेट भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे एक और चीज़ देखिए यहाँ पे लिखा है अनुच्छेद लिखा है और विषय लिखा है, तो किस अनुच्छेद का कौन सा विषय है ये सारी चीज़ें आपको नहीं याद करनी है। बस कोशिश कीजिए कि जो चीज़ें आपकी करंट में चर्चा में रही हैं उनका आर्टिकल नंबर आपको याद करना। और हर विषय के जैसे ही आप एक चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे तो हर चैप्टर के लास्ट में आप जाएंगे तो आपको एक जिस्ट मिलेगा, जिस्ट जैसे ये टिप्पणी एवं संदर्भ, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी आपने इस चैप्टर में पढ़ा है उनके जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं, इम्पोर्टेंट मीन जो भी हमारा एग्ज़ाम है उसके दृष्टि से उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, मतलब जो भी इसका निचोड़ निकलता है वो सारी इसमें लिख दी गई होती है। जो मेन मेन फैक्ट होते हैं तो वो सारे फैक्ट को आपको याद भी नहीं रखना है, ठीक है। और ना ही इतने सारे पॉइंट्स जो आप देखेंगे ये सारे देखिए अभी इसमें मैं अभी दिखाता हूँ ये कहाँ से स्टार्ट हुआ है। जैसे पुंछी आयोग है, ठीक है, कोई आयोग है चाहे कुछ भी है, तो इस आयोग में देखेंगे पुंछी आयोग में इतने सारी सारी डिटेल्स में उसकी चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है। पुंछी आयोग के बारे में एक दो तीन चार यहाँ ग्यारह पॉइंट तक लिखा है, ठीक है। उसके बाद से आएंगे तो यहाँ देखिए आठ पॉइंट यहाँ तक लिखा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए तेरह पॉइंट यहाँ पे लिखा है, तो ये सारे तेरह के तेरह पॉइंट, या फिर यहाँ देखिए बत्तीस अड़तीस तक लिखा है, ठीक है। यहाँ से देखेंगे आप तो अभी उधर से स्टार्ट हो रहा था और अभी चौदह से लेके ये अड़तीस तक आ रहा है। तो ये आपको पूरा याद नहीं करना है कि अड़तीस में क्या लिखा है, सैंतीस में क्या लिखा है, या फिर इतने लिखे हैं तो ये सबको बारे में जानकारी आपकी होनी चाहिए, ठीक है। ये इतना डिटेल में ना ही पढ़ने की ज़रूरत है और ना ही इतना कोई पढ़ सकता है, ठीक है। कोशिश करना है कि आपको जैसे मान लीजिए पुंछी आयोग ये है, पुंछी आयोग है, तो पुंछी आयोग के बारे में आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है कि आखिर जब पुंछी आयोग आपके सामने आए या फिर क्वेश्चन पेपर में आए तो उसमें जब नाम आए तो आप ब्लैंक ना हो जाएं कि ये क्या होता है मुझे पता नहीं है, ठीक है। जैसे पुंछी आयोग है तो उसके बारे में पहले जानिए कि ये क्या कहता है, इसके उद्देश्य क्या थे इसको आयोग को बनाने के, या फिर जो भी चीज़ें हैं तो उनके उद्देश्य क्या हैं, और दो तीन इम्पोर्टेंट पॉइंट जो होते हैं जो उनसे रिलेटेड हैं, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी थे उनको आप यहाँ पे याद कर सकते हैं, ठीक है, अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। ये तो हो गए आपके जो भी पॉइंट्स हैं, ये मैंने आपको समझा दिया कि कैसे आपको पढ़ना है, ठीक है। अब शुरू से चलते हैं, एक बार जान लेते हैं कि इसमें आप जब मैंने जो बताया था आपको पॉइंट्स, तो जब आप कवर कर लेंगे जो मैंने बताया था अभी वीडियो में, अभी शुरू में जब डेस्कटॉप पे ले जाके आपको दिखाया कि कैसे इसको कवर करना है, तो जब आप कवर कर लेंगे उन सारे चैप्टर्स को तो फिर आप शुरू से आएंगे, ठीक है। शुरू से आएंगे तो और अपनी कॉपी अपने बुक में देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा पहला चैप्टर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, ठीक है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को आपको उतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। देखिए पहला और चैप्टर दूसरा चैप्टर जो है आपको इसको छोड़ देना है। छोड़ना मतलब ये नहीं है कि इसको छोड़ दीजिए, ये आप जब हिस्ट्री पढ़ेंगे ना, मॉडर्न हिस्ट्री, तो मॉडर्न हिस्ट्री से बहुत सारी चीज़ें इसमें लिंक्ड हैं, ठीक है। ये उस समय के मॉडर्न हिस्ट्री में जब आप पढ़ेंगे उसमें कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में भी थोड़ा थोड़ा दिया हुआ है। जब हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा आपका, तभी मैं तो कहूँगा कि जब हिस्ट्री कंप्लीट हो जाए तभी इन दो चैप्टर को छुइएगा, ठीक है। अभी शुरू में जब आप छुएंगे और हिस्ट्री आपका कंप्लीट नहीं है तो फिर आपको ये कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। ये इसमें आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा भाई, इसको नहीं पढ़ना है शुरू में। ये हिस्ट्री जब तक आपका कंप्लीट ना हो तब तक इनको छुइएगा भी नहीं। और जैसे ही आपका हिस्ट्री कंप्लीट होगा ना तो आप आए, आएंगे यहाँ पे पाएंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ पे ये सारी चीज़ें मेरी कंप्लीट हो चुकी हैं, ठीक है। तो इनको नहीं पढ़ना है पहले शुरू में, पहले ही दिन ये इसको उठा उठा लोगे और आपका ना हिस्ट्री कंप्लीट होगा और पहले दिन ये polity में ये पहला चैप्टर तो गया आपका, हो गया तैयारी, कुछ भी नहीं हो पाएगा, ठीक है। उसके बाद से जब पहला दूसरा तो छोड़ देना है, फिर आना है जब आप शुरू करेंगे जो भी चीज़ें मैंने बताई ऊपर वो आप पूरा ख़त्म करने के बाद आप पहला ये तीसरा चैप्टर पे आएंगे तो तीसरा पढ़ेंगे, चौथा पढ़ेंगे, पांचवा पढ़ेंगे, ठीक है। तीसरा चौथा पांचवा पढ़ेंगे, फिर छठा जब आएंगे तो आपको पता चलेगा कि छठा मैंने कवर कर लिया है, जो मैंने वीडियो बताया था उसमें आपको ये सारे पॉइंट्स कवर कर लिए हैं, ये सब के सब आपके कवर हो गए रहेंगे, ठीक है। ऐसे कवर करते जाएंगे। अब देखेंगे कि कौन कौन सा छूटा है, ठीक है। ये कवर किए ग्यारह बारह, मैंने आपको बताया था कि बारह के बाद तेरह चौदह पंद्रह को आप चाहे तो छोड़ सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है, तो आप चाहें तो इसको छोड़ सकते हैं। लास्ट में बोला था कि बाद के लिए छोड़ सकते हैं, अगर बाद के लिए छोड़ा है तो यहाँ पे कवर कर लीजिए, और नहीं छोड़ा है तो फिर कोई बात ही नहीं है, तब तो ठीक है, ये भी कवर हो गया। फिर आप आएंगे तो हर भाग में आपको जो भी चीज़ें आपकी छूटी हुई हैं इसको आपको कवर कर लेना है, ठीक है। ऐसे ही पढ़ते जाना है। देखिए यहाँ पे जब आप पार्लियामेंट वाले सेक्शन में आएंगे तो पार्लियामेंट सबसे बड़ा चैप्टर इसको मैं मानता हूँ पूरे polity में, जो जिसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना भी होता है, ठीक है। polity वाले चैप्टर में जब आएंगे तो सॉरी पार्लियामेंट वाले चैप्टर में, तो यहाँ पे देखिए संसद, संसद में बजट, संसद में बजट के बाद आप इसको चाहें तो ये तीन चीज़ें जो भी दी हैं, तीन इधर है और बाकी का इधर दिया है, तो इन तीन छः को आप छोड़ सकते हैं, इसका कोई पढ़ने का ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। अगर कवर करते हुए आएंगे तो आप पाएंगे लास्ट में आप थोड़ा सा देखिए, देखिए जीएसटी जो है ये छियालीस नंबर दिया है जीएसटी, ये सारे चैप्टर आपके इंक्लूड किए गए हैं, पहले ये नहीं थे चैप्टर, ठीक है, पहले ये चैप्टर नहीं थे, बाद में इनको इंक्लूड किया गया जब सिक्स्थ एडिशन आया, तो फिफ्थ एडिशन में नहीं था क्योंकि जीएसटी अभी हाल ही में आया है तो इसलिए वो नहीं भी था और इसलिए इसको इंक्लूड किया गया। तीन चार चैप्टर और हैं जो इंक्लूड किए गए हैं सिक्स्थ एडिशन में, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको कवर कर लेनी है। देखिए जब भाग सात में आप आएंगे, भाग सात में, ठीक है, एक हाथ से फ़ोन पकड़ा है, एक हाथ से बना रहे हैं, इसलिए सॉरी अच्छे से नहीं आ रहा होगा, फिर भी कोशिश करता हूँ सब चीज़ें दिखाने की। तो यहाँ पे देखिए भाग सात में जब आएंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ को जब आप कवर कर लेंगे तो उसके बाद से आएगा आपका नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, जो मैंने उसमें नहीं बताई थी, ठीक है। नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी यहाँ पे देखिए गैर संवैधानिक निकाय, तो इनको भी आपको कवर करना है। ये मेरे वहाँ पे न डालने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, इम्पोर्टेंट है, लेकिन किस क्रम में पढ़ना चाहिए ये इसको आप बाद में भी कवर कर सकते थे, ठीक है। तो इसको बाद में कवर करेंगे तो भी आपका कोई दूसरी चीज़ें आपसे लिंक होकर छूटेंगी नहीं, ठीक है। देखिए संवैधानिक निकाय आपके थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं और गैर संवैधानिक निकाय जो हैं वो थोड़ा कम इंपॉर्टेंट होती हैं। और इनको चैप्टर को देख के घबराना नहीं है आपको। देखिए जो भी चैप्टर है ना वो बहुत छोटे छोटे हैं, इनके नोट्स आपके लगभग एक पेज से आधा में भी बनेंगे। अस्सी चैप्टर देख को आपको घबराना नहीं है। जो भी आपको मैंने बताया ऊपर के जो भी लगभग तीस पैंतीस चैप्टर होंगे उसी में आपका समय जाएगा और वही सबसे ज़्यादा आपका बेस बनाएंगे। और एक चीज़ यहाँ पे देखा था मैंने, हाँ ये भाग दस जो है, इस भाग दस को अगर आपका प्रीलिम्स के तरफ ज़्यादा ध्यान है तो इसको आप पूरा का पूरा छोड़ दीजिए, ये प्रीलिम्स का सिलेबस में नहीं आता है, ठीक है। भाग दस जो है ये प्रीलिम्स के सिलेबस में नहीं आता है तो इसको आप छोड़ सकते हैं। मेंस जब भी आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाए तो इसको आप कवर कर सकते हैं। मेरा कोई भी यहाँ पे कहने का मतलब ये नहीं है कि ये लेस इम्पोर्टेंट है, ठीक है।
अब आइए जान लेते हैं कि इसको सबसे अच्छे तरीके से पढ़ने का तरीका क्या है, ठीक है। पढ़ने का तरीका सिर्फ देखिए यही है कि जब भी आप कोई टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको उस टॉपिक को कवर करने के लिए किसी टीचर्स की आवश्यकता तो होगी ही, ठीक है। तो आवश्यकता के लिए आप यूट्यूब पे जाएंगे तो आपके अनुसार जो भी जो भी टीचर आपको सही लगेंगे कवर करने के लिए आप उनसे कवर कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप कवर करेंगे तो डेफिनेटली आपको कभी भी polity में कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपको polity से रिलेटेड जितने भी डाउट होंगे वो सब के सब क्लियर हो गए होंगे। इसके बाद भी अगर आपको लगता है कि आपके मन में कोई डाउट है तो आप नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सॉरी कमेंट बॉक्स में नीचे आप लिख के उसको पूछ सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारा मेंस आंसर राइटिंग सीरीज़ का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको जाकर देखिए। वहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे मेंस आंसर राइटिंग के टिप्स मैंने बताए हैं कि कैसे आप अपनी आंसर राइटिंग को सुधार सकते हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बाकी आपका कुछ जाता नहीं है इन दोनों चीज़ों को करने में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।